कि नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका एक बार फिर से मेरे यूटूब चैनल पर और जैसा कि आप सभी को पता है कि आप सभी के एक्जाम्स आ चुके हैं तो मॉस्ट कोश्टन का वेट सभी कर रहे हैं तो आज की क्लास में या आज की लेक्टर में हम बात करने बात करने वाले हैं तो जो जो इक्जाम्स का थोड़ा सा पता होगा कि क्या आता है कि फक्टेश्ट्स की ऑंदर को पता है chemistry के अंदर पांच यूनिट आती है जल्दी से मैं बता देता हूं ताइवेस्ट नहीं करूंगा पांच यूनिट आती है जिन में से हर यूनिट में से आपको दो-दो करने वाले हैं कि यूनिट उनीट का नाम क्या है ट्रॉनन च् belki यहाँ बात हो रही है डिग essent की शंक्रमन संत्रमन्तब की स्रेनी हैं वहां पर किसकी बात हो रही है डी ब्लॉफ के अलिमेंट की तो देखो यहां पर आपके स्लेवर्स में हैं फस्ट सेक्ड और थर्ड यह तीन अब आपको इस नहीं पढ़ना है कुछ लोग कहेंगे सर इसमें तो बहुत जादा है क्या पड़े क्या सबसे पहले चीज एक्जाम से पहले आपको इन में टीनों सरेनों के इलेक्तृlog को ज्हक्त लेना है कि इलेक्ते संद और आपको जाता है और गलोक में जर्व पूछा जाएगा आपको हो सकता है electronic विन्यास पे पूरा short note दे दिया जाए या फिर यह हो सकता है कि कोई सा भी element उठा कर आपको पूछ लिया जाए कि इस तत्व का इस element का electronic विन्यास बताईए जैसे suppose कि यह आपसे पूछ लिया gold का electronic विन्यास बताईए पोच सकता है या सिल्वर का बताईए या प्लेटीनों का बताईए किसी का भी electronic confession आपसे पोच सकता है तो सबसे पहरी चीज आपको electronic confession तो याद रखना है इसमें से जरूर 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 questions आता है ठीक है उसके बाद आपको general से चीज डी d block की जो properties होती है वो याद करने है d block की properties मतलब आपको सारी property वैसे तो देखो पूरी उनिटी अंदर properties properties है और कुछ नहीं है लेगिन फिल भी आपको हलका हलका सा पढ़ना है थोड़ा सा कि d block में आयननुजा कैसे होती है तिर्जिया कैसे होती है ठीक है घना तो कैसे होता है थोड़ा थोड़ा सा पढ़ना है कि एक्जाम में पेपर ज्यादा बड़ा नहीं आएगा सोट पेपर आएगा तो आपको छोटी-छोटी सी चीजे पढ़ने है और इसके लाब डी लोग के जो तत्वों के गुन होते है ना अलग से भी कि मतलब उनकी प्रिकर्टी कैसी होती है कि इसमें इलेक्ट्रों त्यागने की प्रिवर्टी होती है इस तरीके से तत्वों की तो छोटी-छोटी सी चीजा आपको पढ़ने है लेकिन प्रिवर्टी और आपको अराम से पूरा कॉश्टन मिल जाएगा यहां पर और एक आप छोटा सा यह कोश्टन जैसे सोट कोश्टन आता है जिसका रीजन बताए तो यह रीजन आपसे पूछ सकता है किसके रीजन बताओ ठीक है मैंने पहले की कई वीडियो में बताय हुआ है इसके अलावा और तो क्या ही पूछाएगा चोटे-चोटे questions जैसे मान लिजे आप D-Blog पढ़ते हो उसमें electronic confusion पढ़ते हो अब वहां पर कहीं कहीं किसी element में किसी तत्रुम में ऐसा होता है कि उसका electronic वियास थोड़ा सा अलग होता है तो आप से पूछ ले जाएगा कि इसका electronic वियास थोड़ा सा अलग क्यों होता है बलब exception type में तो 4-5 साल के paper में जो exception वाले question आया है अपवाद वाले question आया है वो आप देखना कि इनमें ऐसा क्यों होता है होता है तो क्यों होता है region वाले questions इसमें ज्यादा पूछे जाएंगे और इसमें एक oxygen कराना वस्ता oxygen state का question और जन्रल सी चीज़ है एक ग्रेंटे में तयार हो जाएगा electronic confusion देखना तीन-चार properties देखना जो मैंने बताया है उसके लावा zinc, cadmium, mercury यह संक्रमन तत्व में क्यों नहीं आते छोटा questions है और oxidation state के बारे में थोड़ा से देख लेना आपका पूरा का पूरा question तयार हो जाएगा ठीक है उसके बाद अगली unit आती है अगली unit चलो कौन सी बात करें हम करते हैं coordination की, coordination compound की, देखो जो मैं बता रहा हूँ आप उसके साफ से paper तयार करके जाओगे, question तयार करके जाओगे आपका paper बढ़िए जाएगा, और अगर आप चाहते हो मैं ऐसे ही video डालता रहूं, सारे papers की जिखने भी हैं, तो मेरी video जादे से जादा share होनी चाहिए, डालूँगा, और खौसिस करूँगा कि जितने भी paper हैं, सारे papers की वीडियो में डालूँगा, तो आप से सिर्फ इतना चाहूँगा कि आप मेरी video को जादे से जादा share कीजिए, ठीक है, तो आगे देखते हैं, correlation compound या जिसको हम बोलते हैं, ओप सहे सही हो जग योगी था, ओप सहे सही हो जग योगी था, अब इसमें क्या आता है, ठीक है, तो बिल्कुल fix question बता रहा हूँ, बिल्कुल fix, एक तो आपको पढ़ना है, नाम करना है, normal creature, ठीक है, आपके 70% क्या होगा, कि या तो आपके exam में क्या होगा, कि आपको इस तरीके जैसे k4, fe, cn6, इस तरीके का आपको कोई compound दे दिया जाएगा, और आपसे पूछा जाएगा कि इसका नाम लिखो, ठीक है, या फिर आपको नाम दे दिया जाएगा, और उससे पू रहेगा, फोर्मल लिखो, अब आपको क्या करना है बई, देखो यह जो नाम है ना, सही बात बता रहा हूँ, यह जो 4-5 साल में बार बार रेपीट हो रहे हैं, कम सिखम 10-15 नाम है, बार बार रेपीट हो रहे हैं, हर साल रेपीट हो तो आपके पास अगर है, जैसे sold paper है, आप वो 10-15 नाम रट लो रट के रग लो वापिस से वही आएंगे जिसके पास बुक है उसमें से रट लो नहीं है कोई बात नहीं मुझे मैसेज करना कमेंट करना में वह 10-15 नाम आपको भेज देंगो सिद्धान में यूटिब चैनल तो भी पढ़ा होगा पहले का पुरा नीगों के पढ़ेगी तो वर्नर्स थियोरी आप पढ़ लेना बिल्कूल जिहां से पढ़ना वर्नर्स थियोरी बिल्कूल आपके काम आईगी तो अगर आपके पास नोमन कलेचर नहीं आए ना तो वर्न इसके लावा इसके चोडिंड ऑप जिए वेलेश बॉलिक क्या है इसको समझाईगे यह फिर इसमें जो समावेवता है समावेवता है आई सो मेरिम है वह ठीक है तो भई है वैसे आधवार चाहो चाहरो तो चाहुंड टॉपिक कर सकते हो और नहीं कर ना चाहते तो या तो अब यह दोवनों टॉपिक पढ़ लो यह दोवनों टॉपिक पढ़ लो, एक question आपको इस में से मिल जाएगा, नहीं तो आपको इसमें से मिल जाएगा, आइसो मेरिजम और वीबिटी में से ठीक है थोड़ा सा अच्छे से पढ़ना आपका दोनों कोश्चिन त्यार हो सकते हैं लेकि जब आपको करना ही एक है तो आप एक काम करना या तो इन दोनों टॉपिक में से पढ़ लेना कोई दिक्कत नहीं है तो यह आपके पास क्यों हो तो यूनिट उपर नीचे हो सकती है आपको यूनिट चेक करना अपने है इसके बाद क्या है आपके पास है लेंथेनाइड एक यूनिट है जिसका नाम है लेंथेनाइड और एक्टिनाइड ठीक है लेंथेनाइड और एक्टिनाइड अब इसमें क्या पढ़ना है लेंथे आएघी तो किसी का भी पो कि सकता है आपको इसके बावा यहां पे एक आप और थैक सेप्रेसिन प्तक करन अब आपके नियुक्णी बताओ देख और टोपिक ऐससा कुछ नहीं है एलक्रान कोंप तर्म हाला और इसमें यूरेनियम का प्तक करन यह युरिनियम से नैप्चुनियम, प्लोटुनियम, अम्रेसियम का प्रित्रक्रार वो आपको पढ़ना है, ठीक है, एक्टिनेर में, लैंफिनेर में चोटे-चोटे से टोपिक है, जैसे ऑक्सिकर नवस्था, आईनिक उल्जा, आयोनेजन एनर्जी, ठीक है, यह चोटे-च ठीक है, मर्त पेपर का आँ जाएगा, ठीक है, तो यह आपके पास कॉंसे इनट होगे, लैंफिनेर, एक्टि आयट होगे, उसके बाद एक इनट आपके है, और रिडैक्षन Communist, लेट्सण की obliged and reduction, ठीक है, जएक है, तहो फिस रिडैक्षन एक्षम में ज्यादा नहीं, आप इन में से आपके पास एक तोपिक तो जरूर आएगा हो सकता है धोई विज़े लेकिन में इन तीनों में से एक पुछा जाना तो बिलकुल तो आप इसमें तीन टॉपिक पढ़ना है अब आप तो आपके पास यह हो गया यूनित नंबर फॉर्ट का गाम इसके बाद एक last यूनित है acid base अब acid much based में से आपको क्या करना है अब आपको क्या करना है acid और base में से आपको एक तो RNS की थיא थे ओर आपको कैसे भी निच्वाडनी है आरने यह तियोरी पढ़नी है और लग्स विलर थ्योरी पढ़नी है और आप यह सारी क्या है इसमें सारा इसमें आदे पार्ट ने से बता रहा हूं छोटे छोटे से टोपीक है यह क्या है यह छोटे छोटे से टोपीक है यह लक्स थेor Wiki यह जोटे चोटे टोपीक है तो बिल्कूल सिंपलस्नति है पढ़े लेना और देखो जो लोिस की थे तीरी आपको सकता है ऐसे दे जाए कुछ दे दे जाए कूछ मोलिकुल्स दे जाए वर आप से कहाई कि इन में से छोकी चोटी चोटी जिती ओंघता इसके लावा है ज्यादा आपको लेकिन फिर भी जितना मेने बताया है उतना लिमिटेड बताया है आप इतना पड़ोगे तो अपका काम हो जाएगा तो मैं यह चाहता हूं इस वीडियो को आप सेयर करें जाएज जादा जिससे मैं आगे भी और पेपर्स की वीडियो में बना सकूं ठीक है और आपके काम कर दो